Hello friends, welcome back to my channel. Friends देखिए, आज हम हिबिस्कस को लेके आए हैं क्योंकि हमारा जितना भी हिबिस्कस है वो सारे प्लांट्स इस विंटर में इतने दिनों तक सो रहे थे, यानी इन प्लांट्स का डॉर्मेंसी अभी चल रहे हैं। और ये मेरा लास्ट ईयर अगस्त महीने का वीडियो है और देखिए कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रहे थे। तो आज हम इन प्लांट्स को नींद से जगाना है, तो इसलिए हमें पूरे प्लांट्स को अच्छे से हेवी प्रूनिंग करना है और साथ में रूट्स वगैरह को भी प्रूनिंग करना है। अगर रूट बल हो चुका है आपका प्लांट में एक साल से ज़्यादा होने से ये करना है आपको। और ये देखिए वही प्लांट अभी भी ऐसे ही करके फूल खिल रहे थे, मतलब एक दो करके ऐसा करके। तो इसको और इस बार देखिए पहले ही बहुत सारे छोटे-छोटे शूट निकल गया है, तो इसीलिए इस बार जल्दी से मेरा यह ये प्लांट ग्रो करेगा। और आज हम इसको हेवी प्रूनिंग कर देंगे क्योंकि ये मेरा दो तीन साल का प्लांट है। ये देखिए बहुत ही लंबा बन चुका है, तो इतने साइज़ में हम काट देंगे। तो आप भी आपका प्लांट के हिसाब से हेवी प्रूनिंग, लाइट प्रूनिंग या फिर मीडियम टाइप का प्रूनिंग कर सकते हैं। और ये देखिए इस, इस ऐसे करके इतना तक लास्ट ईयर उतना तक मैंने काटा था, तो इस बार इतना तक मैं काट देते हैं, काट दूंगी मैं। और देखिए जितना भी आंच है ऐसे छोटे-छोटे ब्रांचेस है वो सबको आप काट भी सकते हैं जो आपको नहीं चाहिए। और ऐसा करके वी शेप में 45 डिग्री एंगल्स में आपको काटना है ताकि पानी ना रहे और फंगस ना लगे, वो पानी गिरने से भी जल्दी से गिर जाएगा। तो ऐसा शेप में आपको काटना है। देखिए बिल्कुल ऐसा ही करके काटना है। ये काटना हो गया है। तो ऐसा करके हमें सारे प्लांट्स को, सारे प्लांट्स में जितना भी ब्रांचेस है सबको काटना है। और साथ में जो जो शूट का ब्रांचेस का आपका ज़रूरी नहीं है आपके प्लांट्स में, वो सबको भी आप हटा दीजिएगा प्लांट से। और एकदम से नीचे तक भी आप काट सकते हैं। ऐसे तो अगर मिट्टी में जो प्लांट्स होता है वो सबका तीन पार्ट प्लांट का होने से तीन पार्ट से दो पार्ट आपको हटाना है। ये देखिए ऐसे करके आपको काटना है वी शेप में। ये देखिए बिल्कुल ऐसा करके आपको पकड़ना है और ऐसे ही काट देना है। और फ्रेंड्स काटने के बाद हमें ये जितना भी ब्रांचेस काटा है, सब में आप हमें फंगिसाइड पाउडर को लिक्विड बना के, लिक्विड पेस्ट बना के उस वो सारे जगह पे आपको लगाना पड़ेगा ताकि फंगस ना लगे। इसलिए अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप फिर जो टर्मरिक पाउडर है वो भी आप लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने ये वाला फंगिसाइड पाउडर ले लिया है और इसके बाद हमें जो मिट्टी है वो सबको भी निकाल के रूट्स काटना है और साथ में नया मिट्टी हमें प्लांट्स को देना है। और ये देखिए ऐसा करके आपको पेस्ट बनाना है। फिर पेस्ट बनाने के बाद इसको ऐसे आपको लगा देना है और सारे छोटे छोटे जो शूट ब्रांचेस है वो सबको भी हमें काटना है। मैंने थोड़ा बहुत रख दिया, ये सबको भी बाद में मैं काट दूँगी। तो देखिए ऐसे करके आप लगाइएगा। ये देखिए सारे प्लांट्स में मेरे लगाना हो गया है। ये देखिए, तो इसके बाद अभी हम ये जो मिट्टी है ये सबको चेंज करना है। और मेरा प्लांट्स में देखिए कि, कितने घास फूस उग गया था, क्योंकि इतने दिनों तक हमने कोई भी केयर नहीं किया था। तो ऐसे करके चारों तरफ थोड़ा खोद के भी आप निकाल सकते हैं, या फिर आप अगर इसको पलट के थोड़ा सा उठाए उठाएंगे तो ये आराम से उठ जाएगा, निकल जाएगा। तो देखिए ऐसे करके मैंने उठाने की कोशिश किया मैं, लेकिन उठा नहीं था तो इसलिए फिर पलट दिया। और पलट के अगर आप खड़ा करके करते हैं तो फिर ये आराम से निकल जाते हैं। ये देखिए तो ये निकल गया है। और देखिए मैं लास्ट ईयर का जो ड्रेनेज सिस्टम हमने बनाया था उसी से दोबारा से बना रही हूँ मैं। तो फ्रेंड्स आप कोई भी पॉट ले उसमें बहुत सारे सेद तीन चार बना लीजिएगा, फिर उसमें बड़ा सा पत्थर या फिर कोई भी ऐसा टाइप का चीज़ें रख के फिर उसके ऊपर सैंड डालिएगा ऐसा करके, तो बहुत ही अच्छा सा एक ड्रेनेज सिस्टम बन जाएगा। तो आपका प्लांट्स में जो रूट्स है वो सब में कोई भी फंगस नहीं लगेगा, क्योंकि ये समर का प्लांट है तो ये बारिश में रहेगा तो बहुत सारे बारिश का पानी दिन भर रह जाएगा। और ऐसे करके अगर आप ड्रेनेज सिस्टम बनाएंगे तो पानी जल्दी से निकल भी जाएगा और रूट्स ख़राब नहीं होगा। तो देखिए मेरे ये प्लांट में इतना भी रूट बॉल नहीं बना है, क्योंकि ये मेरा जो फर्स्ट टाइम मैंने इसको किया था तब बहुत सारे रूट बॉल बन चुका था, तो तब काट दिया था, इसीलिए अभी इतना नहीं बनते हैं। लास्ट ईयर भी इसको हैवी प्रूनिंग किया था आप लोगों के सामने ही, आप वो वाला वीडियो भी चेक कर सकते हैं। और साथ में मेरा हिबिस्कस का कंप्लीट वीडियो मैंने आप लोगों के साथ आप लास्ट ईयर शेयर किया था, वो सारे आप लोग मेरे चैनल में जाके चेक कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में जाइएगा, वहाँ पे Hibiscus Care में जो ऑप्शन है उसमें क्लिक कीजिएगा तो सारे हिबिस्कस का वीडियो आ जाएगा। एकदम अगस्त तक का पूरा वीडियोस है, साथ में विंटर का भी मैंने कैसे केयर लेना है वो भी आप लोगों के साथ शेयर किया था। और देखिए बिल्कुल ऐसा करके आप रूट्स को प्लांट्स से हटाइएगा, आपको कोई भी मतलब टेंशन नहीं लेना है कि ऐसा करने से प्लांट फिर से ग्रो दोबारा होगा कि नहीं, ये एकदम से हो जाएगा क्योंकि मैं तीन साल से इसको कर रही हूँ। और इसी ऐसा करने से आप जिस पॉट में है उसी पॉट में दोबारा से लगा भी पाएंगे। और तो मैं तो ये बारह इंच का पॉट है तो उसी पॉट में ही दोबारा से मैं इसको लगाऊंगी। देखिए बहुत ही छोटा सा अभी बन गया है, तो अभी हमें इसको उसी पॉट में लगाना है। ये देखिए जितना भी बड़ा बड़ा रूट्स है आपका प्लांट्स में वो सबको आप ऐसे करके काट दीजिएगा। मेरे यहाँ पे तो नहीं है अभी, ये सारे छोटे छोटे ही रूट्स है, लेकिन बहुत सारे ऐसा रूट्स है। देख देखिए तो इसके लिए हमें जो अभी नया करके पॉटिंग मिक्स बनाना चाहिए, ये है गार्डन सॉइल। ये देखिए आपको तीन पार्ट लेना है और साथ में ये है सैंड, इसको भी आप ले लीजिएगा एक पार्ट। और इसके साथ में आपको कंपोस्ट लेना पड़ेगा। ये कोई भी डिकम्पोस्ट अच्छे से हुआ कंपोस्ट लीजिएगा, तो ये आपको एक से डेढ़ भाग या फिर दो पार्ट भी आप मिला सकते हैं, लेकिन एक पार्ट ज़रूर मिलाइएगा। और साथ में ये देखिए ये है कोकोपीट, ये आपको आधा पार्ट मिलाना है। और इसके बदल में आप राइस हस्क या फिर सॉ डस्ट जो भी आपके पास अवेलेबल है वही आप मिला सकते हैं। तो ये सबको अभी अभी आपको अच्छे से मिला लेना है। तीन पार्ट गार्डन सॉइल, एक part sand, one and half part compost और साथ में आधा पार्ट आपको कोकोपीट लेना पड़ेगा। और उसके साथ देखिए ये मैंने एक मुट्ठी जैसा नीम खल मिला दिया, नीम खली, और साथ में बोन मिल एक मुट्ठी जैसा आपके पास भी अगर अवेलेबल है तो आप ज़रूर मिलाइएगा। और साथ में ये फंगिसाइड पाउडर भी मैंने मिला दिया है। तो बारह इंच के पॉट के हिसाब से मैंने बोल दिया। और देखिए ये सबको अच्छे से हमें मिला लेना है। मिलाने के बाद अभी हमें ये सबको पॉट में भराना है। तो पॉट में कैसे भराना है देखिए फ्रेंड्स, तो ड्रेनेज सिस्टम तो हमने बना लिया है, जैसे मैंने बोल दिया बिल्कुल ऐसा करके बनाइएगा। और यहाँ पे अभी अब आपको मिट्टी को डालना है और मिट्टी को थोड़ा हल्का दबाना है हाथ से ताकि एयर ना रहे। तो ऐसे करके दबा दबा के आप मिट्टी को भराइएगा हल्का हाथों से। तो ऐसे, और उसके बाद हमें प्लांट्स को बैठाना है। देखिए जो हमने रूट्स को काटा, देखिए ये बिल्कुल फिट हो गया है। तो अभी हमें इसके चारों तरफ मिट्टी भराना है। तो आप लोग देखते रहिए कैसे हमें मिट्टी भराना है। फ्रेंड्स इसके, इसको हम अभी जैसे अच्छे से रिपोर्टिंग किया है। सबको प्रूनिंग करने के बाद फिर हमें इसको सात आठ दिन के लिए एकदम शेडेड, सेमी शेडेड एरिया में रखना है। और उसके बाद हमें हिबिस्कस को फुल सनलाइट में रखना है, जहाँ पे इन प्लांट्स को फुल सनलाइट मिल जाए ऐसी जगह पे रखिएगा। तो ये आपको साल समर में एकदम भर भर के फूल देगा। और साथ में इन प्लांट्स को कैसे फर्टिलाइज करने हैं, करना है वो सब के ऊपर मैंने वीडियो ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर किया है। बहुत तरीके से हम फर्टिलाइज कर सकते हैं, मेरे सारे पार्ट आप देख लीजिएगा। और अभी हमें इन प्लांट्स को, हिबिस्कस को प्रूनिंग करने के बाद ऐसे करके तो पानी देना है जो रिपोर्टिंग किया है उसके बाद। लेकिन फ्रेंड्स ऐसे करके प्रूनिंग करने के बाद हमें इस प्लांट में 15 टू 20 डेज़ के अंदर फर्टिलाइज़र डालना पड़ेगा ताकि प्लांट्स जल्दी से जल्दी ग्रो करें और बहुत सारे फूल हमें दे। और फ्रेंड्स हिबिस्कस का ऐसा केयर आप Fihn फरवरी से Fihn March तक ज़रूर कीजिएगा। अगर आपका प्लांट एक साल का है तो ऐसा करके केयर ज़रूर कीजिएगा। और एक साल से कम होने से वो फिर अलग तरीके से आपको फर्टिलाइज़ करनी है, तो वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स आज तो इतना ही था हिबिस्कस को प्रूनिंग करने के बारे में आप लोगों के साथ शेयर करना। तो अभी हम हिबिस्कस प्लांट को लेके 15 टू 20 डेज़ के अंदर दोबारा से मिलेंगे और उसमें इस बार भी मैं अलग तरीके से कैसे मैं फर्टिलाइज़ करती हूँ वो देखने के लिए आप ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो डालूँ सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। Thank you so much for watching my video. Bye.